सहारनपुर थाना नकुड प्रभारी राजेंद्र प्रसाद वरिष्ठ ने कल अपनी पुलिस टीम के सहयोग से एक मोबाइल की दुकान में हुई मोबाइल फोन लूट का खुलासा चंद ही घंटों में कर दो मोबाइल लुटेरों की गिरफ्तारी के बाद किया भांडाफोड़, जिसका खुलासा आज एसपी देहात सूरज राय द्वारा पत्रकारों के समक्ष भी किया गया। आपको बता दें कि कल दो बदमाशों ने प्रदीप धीमान नामक एक मोबाइल व्यापारी की दुकान से मोबाइल लूट की घटना को अंजाम दिया था। आपको बता दें कि जब प्रदीप अपनी मोबाइल की दुकान पर बैठे थे कि अचानक बाइक सवार दो बदमाशों ने तमंचे की नोक पर सत्ताईस हजार छह सौ पचपन के मोबाइल लूट लिए थे, जिसकी सूचना मिलते ही थाना प्रभारी राजेंद्र प्रसाद वरिष्ठ ने उक्त लूट के मामले को गंभीरता से लेते हुए बदमाशों की तलाश में दबिशें देनी शुरू कर दी तथा अपनी पुलिस टीम के सहयोग से मात्र चंद ही घंटों में इस लूट का खुलासा करते हुए दो लुटेरों को लूटे गए मोबाइल एवं एक बाइक, देसी तमंचे, कारतूस एवं चाकू के साथ गिरफ्तार कर लिया।
कल थाना नकुड़ में कस्बा क्षेत्र में दो अभियुक्तों के द्वारा मोबाइल फ़ोन की लूट कारित की गई थी दुकान से। तीन मोबाइल फ़ोन इन्होंने लूटे थे और थाना नकुड़ ने इस पर बहुत ही शानदार कार्रवाई करते हुए 24 घंटे के अंदर इस लूट का अनावरण किया है और इसमें शत प्रतिशत जो तीनों मोबाइल फ़ोन थे उसको बरामद किया है। इसी के साथ अभियुक्तों के कब्जे से एक तमंचा और एक चाकू भी बरामद हुआ है। अभियुक्त का नाम अमित और कुलदीप है। इनको आवश्यक विधिक कार्रवाई करके कारागार भेजा जा रहा है।
सर इनका कोई आपराधिक इतिहास भी है जो पकड़े गए हैं?
क्या कुछ इनका
देखिए, आपराधिक इतिहास के बारे में पता किया जा रहा है, अभी तक तो कुछ सामने नहीं आया है।
प्रोफाइल क्या कुछ है बैकग्राउंड?
बैकग्राउंड नॉर्मल है, नॉर्मल वहीं नकुड़ क्षेत्र के ही अमरेठा के रहने वाले हैं ये। और।
देखते रहिए DB BHARATI SAMACHAR, नजर हर खबर पर।